हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम त्रिकोणमिति के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को यहाँ पे हल करेंगे, जो आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होगा। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आपके सामने क्वेश्चन है कि tan theta is equal to चौबीस बटा के सात, तो सिद्ध कीजिए कि sine theta minus cos theta upon sine theta plus cos theta is equal to सत्रह बटा के इकतीस। अर्थात फ्रेंड्स आपको यहाँ पे क्या करना है कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड यहाँ पे क्या करना है, बराबर दिखाना है। तो चलिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को यहाँ पे हल करते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे पहले क्या करेंगे, लिखेंगे हल। लिखने के बाद क्या करेंगे फ्रेंड्स, जो यहाँ पे दिया है इसको यहाँ पे लिखिए। यानी tan theta का मान कितना दिया है फ्रेंड्स, लिखेंगे tan theta equal to कितना दिया है, चौबीस बटा के सात। अब फ्रेंड्स आपको पता होगा tan theta का फार्मूला क्या होता है, तो यहाँ पे लिख लीजिए tan theta क्या फार्मूला होता है, लंब बटा के आधार होता है। यहाँ पे लिख लीजिए लंब बटा के आधार। और फ्रेंड्स देखिए tan theta का मान कितना दिया है, चौबीस बटा के सात, तो चौबीस बटा के सात लिख लीजिए। लंब का मान कितना है, यहाँ पे लिखेंगे लंब, लंब का मान दिया है यहाँ पे कितना फ्रेंड्स, चौबीस। आधार कितना है फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखेंगे आधार, आधार का मान दिया है सात, इतना लिख लीजिए। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, sine theta cos theta, sine theta cos theta यानी कि टेन थीटा की सहायता से निकाल के यहाँ पे क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसको आप हल करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे तीन भुजा, अरे सॉरी दोस्तों, यहाँ पे दो भुजा पता है, तीसरी भुजा आपको ज्ञात करना है। तीसरी भुजा ज्ञात करने के लिए फ्रेंड्स आप सभी को पता होगा कि पाइथागोरस प्रमेय की सहायता से हल करते हैं। तो यहाँ लिखते हैं पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय लिख लिख लीजिए, इसका फार्मूला लिखिए, पता होगा सभी को, कर्ण का स्क्वायर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। यहाँ पे इसका मान रखते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये कर्ण का स्क्वायर, आधार बराबर सात, तो सात का स्क्वायर कीजिए, लंब चौबीस है तो चौबीस का स्क्वायर कर लीजिए। अब कर्ण का स्क्वायर यहाँ पे लिखिए, लिखने के बाद सात का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा उनचास, और चौबीस का स्क्वायर पाँच सौ छिहत्तर होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए क्या करेंगे, कर्ण का स्क्वायर, अब जब उनचास को पाँच सौ छिहत्तर में जोड़ेंगे तो छः सौ पच्चीस होगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से वर्ग हटाने के लिए क्या करेंगे कि दोनों पक्षों का कर्ण ही लेंगे, दोनों पक्षों को ले लीजिए। यहाँ से देखिए कर्ण, करणी का वर्गमूल निकालेंगे, यानी कर्ण, कर्ण निकल जाएगा बाहर। यहाँ छः सौ पच्चीस है, छः सौ पच्चीस का वर्गमूल कितना आ जाएगा पच्चीस। अर्थात कहने का मतलब आपका ये हुआ कि कर्ण कितना आ गया आपका पच्चीस। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कर्ण कितना आ गया पच्चीस। अब देखिए फ्रेंड्स प्रश्न को देखिए, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स साइन थीटा और कास थीटा की आवश्यकता है, तो यहाँ पे साइन थीटा कास थीटा इसकी सहायता से ज्ञात करेंगे, तीनों भुजा की सहायता से। तो यहाँ पे लिखेंगे साइन थीटा, साइन थीटा का फार्मूला आपको पता होगा, लंब बटा के कितना होता है फ्रेंड्स, कर्ण होता है। लंब का मान कितना है यहाँ पे चौबीस है, तो चौबीस रहने दीजिए। कर्ण का मान पच्चीस है तो पच्चीस रख लीजिए। इसके बाद आप फ्रेंड्स क्या करेंगे, कास थीटा, कास थीटा का मान ज्ञात कीजिए। तो फ्रेंड्स कास थीटा का फार्मूला होता है आधार बटा के कर्ण, ठीक। तो आधार देखिए कितना है यहाँ पे सात है तो सात लीजिए, कर्ण कितना है पच्चीस है तो पच्चीस लीजिए। और देखिए friends sine theta cos theta का मान इसमें रख के हल करेंगे कि देखेंगे ये पच आप आ रहा है कि नहीं। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे रखते हैं हम। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स साइन थीटा का मान कितना दिया, जहाँ साइन थीटा लिखा है वहाँ पे चौबीस बटा के पच्चीस लिखिए। तो यहाँ पे लिखेंगे चौबीस बटा के पच्चीस माइनस कास थीटा का मान सात बटा के पच्चीस दिया तो सात बटा के पच्चीस लिख लीजिए। और पूरा के बटा साइन थीटा का मान कितना है चौबीस बटा के सात है तो चौबीस बटा के सॉरी दोस्तों चौबीस बटा के पच्चीस है, चौबीस बटा के पच्चीस रख लेंगे, धन का चिन्ह है धन का। कास थीटा का मान सात बटा के पच्चीस है तो सात बटा के पच्चीस रखेंगे। इसी को हल करके देखेंगे कि सत्रह बटा के इकतीस आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चलिए यहाँ पे हल करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आप दोनों का हर बराबर है तो इस तरह पच्चीस लिखिए, ऊपर कितना है चौबीस माइनस सात और पूरा के बटा, इसी प्रकार देखिए पच्चीस लिखिए यहाँ पे हर बराबर, तो यहाँ के क्या लिखेंगे चौबीस धन सात। इतना लिखने के बाद फ्रेंड्स क्या करेंगे, अब इसको हल कीजिए। देखिए हल कर रहे हैं, चौबीस में सात घटाएंगे तो आपका बचेगा सत्रह अपान पच्चीस है तो पच्चीस रहने दीजिए, और पूरे के बटा कितना है चौबीस में सात जोड़ेंगे तो सात चार ग्यारह यानी कि इकतीस बटा के पच्चीस आएगा। अब देखिए फ्रेंड्स जब बटा के बटा होता है तो इसको आप पलट सकते हैं, ठीक है, थोड़ा सा कर लेते हैं इस तरह, इसको पलट सकते हैं। तो इसको लिखिए सत्रह बटा के इकतीस लिख लीजिए, यहाँ पे गुणा का चिन्ह दीजिए, ये वाला भिन्न जो होता है पलट जाएगा, यानी पच्चीस ऊपर चला जाएगा और इकतीस नीचे आ जाएगा। पच्चीस से पच्चीस कट गया आपका, तो आपका आ कितना रहा है यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स सत्रह के एक, सत्रह के एक में गुणा करेंगे सत्रह हो जाएगा, और यहाँ एक के इकतीस में करेंगे तो इकतीस आ जाएगा। देखिए फ्रेंड्स जब इसको हम हल किए हैं तो आपको कितना है सत्रह बटा के इकतीस, और आपको लाना कितना था कि sine theta minus cos theta अपन sine theta plus cos theta को हल करके सत्रह बटा के इकतीस लाना था, जो कि यहाँ पे हल करके सत्रह बटा के इकतीस ला दिए हैं। लाने के बाद फ्रेंड्स लास्ट में इसका आंसर कैसे लिखते हैं, देखिए आंसर जब लिखना होगा आपको आंसर इस तरह लिखेंगे और लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड। तो इस प्रकार से क्वेश्चन को हल करते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।